कि वो बुल्डोजर योगी आदितेनाद का उन पुलिस वालों पर कब चलेगा जिन्होंने एक मा की कोक को जाड़ दिया और अपने समाज के उननेताव से भी पूछना चाहता हूँ जो ये सुनकर भी आज खामोस है मद्य पर्देश का हो सकता है लेकिन वो गुजर समाज का बेटा था आज इंसाफ और अदालत ने साफ तरीके से काया कि फरजी इनकाउंटर है अब तो योगी आदितेनाद जी मुक्यमंत्री से कहना चाहता हूँ नमस्कार स्वागत है आप सभी का इंदुस्तान 24 पर और मैं आप सब के साथ भी पिंच उधरी मुरेना मद्य पर्देश के आकास गुर्जर एंकाउंटर का मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है गुर्जर समाज में इस एंकाउंटर को लेकर बड़ा रोस है गुर्जर समाज उत्तर पर्देश की योगी सरकार की कानून व्यवस्ता पर लगातार सवाल उठा रहा है अब आप सोच रहे होंगे के मामला तो मद्य पर्देश का है लेकिन गुर्जर समाज उत्तर पर्देश की कानून व्यवस्ता पर सवाल क्यों उठा रहा है योगी स समाज में बड़ा रोज है आज हम आकास गुर्जर एंकाउंटर पर ही बात करेंगे और बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ राश्टिय वीर गुर्जर सेना के राश्टिय अद्यक्स सोनू गुर्जर जी मौजूद हैं सोनू जी सबसे पहले तो मैं आपका हिंदुस्तान 24 पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं नमशकार विपिन जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत और धन्यवाद गुर्जर समाज लगातार आकास गुर्जर एंकाउंटर को लेकर उत्तर परदेश पुलिस पर सवाल उठा रहा है ऐसा क्यों देखिए विपिन जी हमारे मान मुख्य मंतरी योगी आदितेनाज जी कहते हैं कि उत्तर परदेश की कानून विवस्ता बहुत अच्छी है यहां अपरादियों के लिए कोई जगह नहीं है अपरादी होते ही उनका बुल्डोजर चल जाता है तो वही इस उत्तर परदेश की धर्ती पर एक बेकसूर एक ब से बड़ी बात तो हमारे समाज के लिए यह है कि हमारे समाज का नाम अपरादी के रूप में लिखकर आखास गुजर जबकि वह आखास गुजर नहीं लिखता था लेकिन आखास गुजर यह लिखकर यह साबित करते हैं कि जो विरादरी देश के लिए वफादार है देश क बेकसूर बच्चे को, एक मा के लाड़ले को, एक बाप के प्यारे बेटे को बेकसूर होकर मार दिया, बाबा बुल्डोजर वाले कहते हैं, मैं पूछना चाहता हूँ अपनी राष्टी वीर गुजर से नका राष्टी अद्रक्स होने के नाते, कि वो बुल्डोजर योग य गुर्जर मद्य परदेश के रहने वाले हैं, लेकिन सवाल उत्तर परदेश की पुलीस पर उठाए जा रहे हैं, योगी सरकार पर उठाए जा रहे हैं, तो आकास गुर्जर का यहां उत्तर परदेश से क्या कनेक्शन था, क्या पुलीस ने बताया था, देखिए मुरेना जिला जो सीमा वर्ती जिला है और हमारे उत्तर परदेश का दोनों सीमा वर्ती है तो मद्धे परदेश से उत्तर परदेश आगरा में अगनी वीर की भरती के लिए आया हुआ था तो जब यहां का अपराद हुआ है इस धरती पर अपराद हुआ है तो फिर पूछे किस से जा दी और मैं पूछना चाहता हूँ अपने योग यादिते नाथ से अपने मुक्य मंद्री कि वो आज इस बेकसूर बेटे की उस पर चुप क्यों है और अपने समाज के उन्नेता उसे भी पूछना चाहता हूँ जो ये सुनकर भी आज खामोस हैं मैं कहना चाहता हूँ कि जिस गुजर इस गुजर समाज का बेटा नहीं था मद्य पर्देश का हो सकता है लेकिन वो गुजर समाज का बेटा था आज इनसाफ गुजर समाज से मांग रहा है और गुजर समाज के रहनुमाओं से मांग रहा हूं जो सहता में बैठे हैं हम संगटन वाले तो विरोध करते हैं और आकांस गुजर के लिए लड़ते रहेंगे हम राश्टेवीर गुजर से ना और हमारे जितने भी संगटे ने अगर हमें पूर जोर से भी इसकान दोलन करना पड़ा तो विपिंजी हम पीछे हटने का काम नहीं करेंगे लेकिन सोनु जी सवाल तो ये है कि उत्तर परदेश पुलिश ने आकास गुजर पर यदि कोई कारवाई की थी उसका इंकांटर किया था तो कुछ तो उसका अपराद होगा कुछ तो कुसूर होगा सायद अपराद ये था कि वो गुजर समाज में पैदा हुआ है वो एक बेकुसूर लड़का एक किस वर्षी है क्या अपराद हो सकता है और दूसरे जिले में आकर क्या अपराद करेगा वो तो बस में बैठकर अगनी वीर भरती के लिए जा रहा था इस धेश की सेवा करने लुटवाते रहेंगे कभी देश के नाम पर कभी अपराद के नाम पर मैं तो डरता हूँ हमने 73 जवान अपने राजिस्थान में खोय जाती के लिए मापन्या धाय का उधारने चंदन के रूप में उन्होंने खोया कि क्या मेरी माताएं बहने अपने लाल इसलिए पैदा क करेंगे कि अपरादी उन्हें मार सकें और उनका कोई सवाल न उठा सकें लेकिन अब राष्टे वीर गुजर सेन अपने सारे संगड़न और अपने गुजर समाज को लेकर इसकेा बारे में एक बड़ा विरोध करेगी और अपने उन समाज के नेताव से भी पूचना चाहत था ये वो मुटवेड हुई पुलिस के और उनकी और पुलिस पर फाइरिंग बगरा की गई देखे पुलिस केस बनाती है लेकिन फैंसले हमेसा अदालत ये करती है अदालत ने साप फरजीन काउंटर बताया है फरजीन काउंटर और जो काम पुलिस को करना चाहिए था एक ज अन्यवात देता हूँ जो माँ अगर वो चाती तो अपने घर से नहीं निकलती लेकिन अपने घर से निकली और बेकसूर बच्चे के लिए सबूती कटे किये और अदालत ने साफ तरीके से कहा कि फरजी इनकाउंटर है अब तो योगी आदितेनाजी मुक्यमंत्री से कहना च चलेगा क्या आकास गुजर एक बेकसूर लड़का है अगर वो मारा जाता है तो अपरादी को ने जो अपरादी है सजा उसे मिलनी चाहिए अपनी राष्टी वीर गुजर सेना की तरफ से मैं ये मांग करता हूँ मानिय मुक्यमंत्री से और यहां के सासन पर सासन से क्या का मास गुजर को और इस गुजर समाज को इनसाफ मिले मतलब आपको लगता है कि उत्तर परदेश में जहां पर योगी जी का सासन है मतलब पुलीस यहां पर फरजी इनकाउंटर कर सकती है यह मैं नहीं अदालते कह रही है और अदालते भगवान के बाद जज को दूसरा भग चाहिए लेकिन एक बेकुसूर को सजा नहीं मिलनी चाहिए और इन्होंने तो उसे मौत के गाट उतार दिया तो इन्हें भी कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए तब यह गुजर समाज को श्चैना आएगा और सायद इस आकांस गुजर की भटकती हुए आत्मा को भी समाज में जिसे वीरों का समाज बताया गया जिसे योद्धाओं का समाज बताया गया राजा महराजाओं का समाज बताया गया उस समाज में जनम लेकर आज मेरी माता सडको सडक फिर रही लेकिन इनसाफ उसे नहीं मिल रहा है तो ये सवाल हर उस गुजर से टकराएगा चाहे चोटा हो बड़ा हो नेता हो कोई भी हो ये सवाल का जवाब उसे देना होगा चाहे वो कोई बड़ा नेता है चाहे कोई भी है चाहे अपसर है कुछ भी है गुजर समाज के लिए सवाल हर जनम हर बल हर पल आता रहेगा अब अदालत ने तो कैदिया है कि वो फरजी एंकाउंटर था लेकिन आकास गुर्जर तो जा चुके हैं उनका तो स्वर्गवास हो चुका है तो अब उसकी माँ और उसके बाप का क्या आलोगा वो तो बिल बिला रहे हैं रो रहे हैं कह रहे हैं कि अब तो सबके सामने हाँ ये सत्य है जो आपने का आकास गुजर वापस नहीं आएगा लेकिन धन्यवाद है उस मात पिता को उन्होंने एक ऐसा सबक दिया ताकि फिर कोई आकास गुजर इस तरह पुलिस मार ना सके वो काम उन माताओं पिताओं ने किया है मैं एक बार फिर आपके माद्यम से उन दोनों माता पिताओं कि चर्णों को वंदन करताओं और बार बार धन्यवाद करताओं कि उन्होंने अपने दुख को बुला कर लेकिन अपने बेटे के लिए जो इनसाप मांगा है और जो इनसाप करके दिखा है वो धन्यवाद का पातर है और धन्यवाद रहेगा मैं आपके माद्धम से इस लड़ाई में उनके साथ संपून है, हमारी राष्टिय अद्यक्स अभी पीछे ले कुछ महीने पहले मिलका यह थी ममता भाटी और हम फिर जाकर उनसे मिलेंगे, और जो भी कोशिस होगी राष्टिय वीर गुरुजर सेना उनके साथ कदम से कदम मिला कर चलेगे, चलिए तो राष्टिय वीर गुरुजर सेना के राष्टिय अद्यक्स सोनु गुरुजर जी को आपने सुना, फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहे हैं इंदुस्तान 24 के साथ, नमस्कार.